पल्लवी's किचन में बन रहा है आज फुल healthy thali. इधर मैंने शीरा परोसा है, कोशिम्बीर परोसी है, छाछ, कुरमा और बासमती jeera rice, दो चपाती, पापड़, लेमन और आम का अचार। तो ऐसी मैं thali बना रही हूँ आज। तो देखिए, एक घंटे में पूरी thali झटपट बन जाती है। स्वागत है आपका Pallavi Lifestyle में, मैं हूँ पल्लवी। तो चलिए देखेंगे रेसिपी। तो कढ़ाई में मैंने तेल डाल के लिया है, तेल को गर्म होने देते हैं। इसमें हम डालेंगे जीरा, राई और कड़ी पत्ता। इनको अच्छी तरह तड़कने देंगे। अब इसमें डालेंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट, जिंजर गार्लिक पेस्ट। इसको भी हम अच्छी तरह से रोस्ट करके लेंगे। तो ये देखिए लाल कलर का हो चुका है। अब इसमें डालेंगे हम प्याज। प्याज को हमको लाल होने तक अच्छी तरह तेल में भून के लेना है। तो चलिए ये भी अच्छी तरह भून चुका है। वह डालेंगे टमाटर। टमाटर को मैंने ऐसे पूरे छोटे टुकड़ों में काट के लिया है। तो चलिए इन टमाटर को पूरा इसमें डाल के लेते हैं। तो इनको भी अच्छी तरह हम ऐसे ही तेल में रोस्ट करके लेंगे। कम से कम तेल में आज मैं पूरी healthy recipe बना रही हूँ, बहुत ही अच्छी बनती है। आप पूरा ये वीडियो ज़रूर देखिए। तो चलिए ये भी अच्छी तरह गल चुके हैं। इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो चलिए इसको हम अच्छी तरह मिक्स करके लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हरे मटर। ये हरे ताज़े मटर है, आप इसके क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो चलिए इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर करेंगे और इसको थोड़ा पकने देंगे। तो एक मिनट के लिए इसको हम ऐसे छोड़ेंगे पकने के लिए। तो देखिए अच्छी तरह पक चुका है। इसमें हम डालेंगे गरम मसाला और इसको भी हम मिक्स करके लेंगे। तो चलिए मैंने आलू पहले से ही उबाल के लिए है। मैंने इधर दो आलू को उबाल के लिया था। तो देखिए इस तरह से क्रश करके हमको आलू को इसके अंदर डाल के लेना है। तो आप इसे हाथ से ही क्रश करके इसमें डाल लीजिए, बहुत ही अच्छा बनता है। तो चलिए अभी इसको भी हम अच्छी तरह मिक्स करके लेंगे। आलू को भी हमको इसे मिक्स करके लेना है। तो चलिए ये भी अच्छी तरह मिक्स हो चुके हैं। अब मैंने जो इमली है उसको आधे घंटे पहले ही भिगो के रखा था। तो देखिए उसका पल्प हम ऐसे छान के इसके अंदर डाल के लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने पूरे पानी को इसके अंदर डाल के लिया है और ये जो ऊपर का छिलका है इसको हम फेंक देंगे। आप चाहिए तो इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इमली का जो पानी है वो डालने से हमारे जो है सब्जी का टेस्ट ही बहुत ही अच्छा आएगा।
तो अब हम डालेंगे इसमें फूलगोभी। फूलगोभी को मैंने इसे पहले पानी में उबाल के लिया था एक मिनट के लिए, तो इसलिए पक भी चुके हैं और इसके अंदर कीड़े हो रहेंगे वो भी निकल जाएँगे। तो इसलिए इसको पका के लेना बहुत ज़रूरी है। तो इसको भी मैंने इसे मिक्स करके लिया है। तो चलिए अब इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे, क्योंकि जो कुरमा है वो थोड़ा पतला ही अच्छा लगता है। इसमें पानी डाल के इसको एक उबाला आने देंगे। जो हमारे फूल गोभी के टुकड़े हैं उसको हमको थोड़े बड़े ही रखने हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो इसको एक उबाल आने के बाद हमको इसके ऊपर धनिया पत्ता डाल के लेना है। तो ये देखिए इसको अच्छा उबाल आ रहा है, तो मैंने धनिया पत्ता डाल के लिया है। तो चलिए ये अच्छी तरह पक चुका भी है और हमारी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। तो चलिए जाएँगे नेक्स्ट प्रोसेस को। जब आप ये थाली बनाएँगे तो सबसे पहले हमको सब्ज़ी बना के लेनी है, तो इसको ढक कर रखेंगे। तो अब हम बनाएँगे झटपट से jeera rice. jeera rice तो हम ऐसे बनाते हैं, पहले राइस बनाते हैं बाद में इसको छोंकते हैं, लेकिन मैं आपको इधर दिखाऊंगी झटपट कैसे बनता है। तो पहले तो कुकर को मैंने गरम करके लिया है, इसमें मैंने डाला है घी। घी को हम थोड़ा पतला होने देंगे। तो घी हमारा मेल्ट हो रहा है। इसी में हमको डाल के लेना है जीरा एक चम्मच। तो जीरे को थोड़ा तड़कने देना है। अब हम इसमें डालेंगे, तो देखिए जीरे को मैंने इसे अच्छी तरह हिला के लिया है, तो ये तड़कने लगा है। इसमें मैं डालूंगी दो मिर्च, इसको मैंने आधे ऐसे काट के लिए। तो आप अगर तीखा कम पसंद करते हैं तो आप एक मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब इसमें डालेंगे हम कड़ी पत्ता। तो मैंने इसमें कड़ी पत्ता भी डाल के लिया है। तो चलिए इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। और जो बासमती चावल है इसको मैंने आधा घंटे पहले ही भिगो के रखा था, इसका मैंने पानी निकाल के लिया है। तो ये देखिए इसको मैं डालूंगी कुकर के अंदर। तो हमको डायरेक्टली इसको कुकर के अंदर डाल के लेना है। आपने जितना जितना बासमती चावल लिया है हमको उससे थोड़ा कम पानी डाल के लेना है। तो पहले बासमती चावल को डालेंगे और इसको हम अच्छी तरह मिक्स करके लेंगे। तो चलिए चम्मच की मदद से हम इसको अच्छी तरह इसे मिक्स करके लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही आसान स्टेप है, इसको कोई भी आसानी से बना सकता है और ये खाने में तो बहुत ही लाजवाब है। तो चलिए इसको मैंने अच्छी तरह मिक्स करके लिया है, ये अच्छी तरह मिक्सअप हो चुका है। अब इसमें डालेंगे हम पानी। तो चलिए हम इसमें डालेंगे पानी। तो ये देखिए मैंने इसमें पानी डाल के लिया है। इसी कटोरे से मैंने ढाई कप चावल लिया था, तो हमको पाँच कप से थोड़ा कम पानी इसमें डाल के लेना है। और इसमें स्वाद अनुसार नमक भी मैंने डाल के लिया है। इसको अच्छी तरह ऐसे मिक्स करके लेंगे।
जो ऊपर चावल लगे हैं इसको हम इस तरह से निकाल के अच्छी तरह मैंने इसे मिक्स करके लिया है। तो चलिए अच्छी तरह मिक्स हो चुका है, कुकर का ढक्कन लगाएँगे और हमको दो से तीन ही सीटी इसको देनी है। तो चलिए इसको दो से तीन सीटी होने देते हैं। तो देखिए इधर दो से तीन सीटी हो चुकी है, हम कुकर को निकालेंगे, देखेंगे हमारा राइस कैसे बना है। तो देखिए कितना अच्छा और खुला खुला हमारा ये राइस बन चुका है। तो आप इसी मेज़रमेंट से बनाएँगे तो आपका भी जो jeera rice है इसी तरह से झटपट बन जाएगा। तो चलिए ये अच्छी तरह बन चुका है, कितना मस्त खुला खुला हुआ है ना। तो चलिए इसके ऊपर थोड़ा धनिया पत्ता डालेंगे तो हमारा राइस रेडी है। तो जाएँगे नेक्स्ट प्रोसेस को। तो चलिए अब हम बनाएँगे कोशिम्बीर, ये सलाद भी बोलते हैं इसको, बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो मैंने इधर दो टमाटर लिए हैं, इसको मैंने इसे मशीन में डाल के अच्छी तरह पूरा बारीक करके लिया है। तो ये देखिए मैं झटपट आपको दिखा रही हूँ, आप ऐसे हाथ से भी काट के ले सकते हैं। तो ये देखिए इसमें बहुत ही जल्दी होता है, इसलिए मैंने इसमें दिखाया है। तो मैंने पहले टमाटर को ऐसे क्रश करके लिया है। इसी तरह हम इसमें डालेंगे गाजर और इनको भी ऐसे ही क्रश करके लेंगे। तो मैंने गाजर को ऐसे कट करके इसमें डाल के लिया है, तो इसको भी मैंने बारीक करके लिया है। अब हम इसमें डालेंगे कुकुम्बर यानी ककड़ी, ककड़ी को भी मैंने बारीक करके लिया है। अब डालेंगे प्याज, प्याज को भी मैंने इस तरह से बारीक करके लिया है। तो चलिए प्याज भी मैंने इधर डाल के लिया है। तो इस तरह से सभी सलाद तैयार है। इसमें मैंने मूंग दाल दो चम्मच ऐसे भिगो के रखी थी एक घंटे पहले। तो ये देखिए अच्छी तरह भीग चुकी है। इसको हम डालेंगे इस सलाद में। ये कोशंबरी बहुत ही अच्छी लगती है, आप इस तरह से ज़रूर बना के देखिए। तो चलिए इसको भी हम इसके अंदर डालेंगे। इसके अंदर का पूरा पानी निकाल के हमको इसके अंदर डाल के लेना है और मिक्स करके लेना है। तो इस तरह से मैंने इसको भी अच्छी तरह मिक्स करके लिया है। अब हम इसको मिक्स करने के बाद हम इसमें अब हम इसमें डालेंगे नमक और दही। तो ये याद रखिए हमको नमक और दही तब भी डालना है जब हम खाना सर्व कर रहे हैं। तो मैं जब खाना सर्व कर रही थी तब भी मैंने डाला है, लेकिन इस वीडियो में मैंने अभी दिखाया है। तो ये याद ज़रूर रखिए। तो कोशंबरी रेडी हो चुकी है, अब हम बनाएँगे छाछ। तो इसके लिए मैंने बर्तन लिया है, इसमें मैं डालूँगी दही। तो दो से तीन चम्मच मैंने इधर दही डाल के लिया है, या कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं। तो हम इसमें वुडन विस्क की सहायता से इसको अच्छी तरह विस्क करके लेंगे। तो ये देखिए इससे जो हमारी दही है अच्छी तरह पतली हो जाएगी। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरह से पतली हो चुकी है। इसमें हम डालेंगे पानी। पानी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो चलिए इसको मैंने इसे अच्छी तरह से पतला बना के लिया है। जैसे हम कढ़ी के लिए बनाते हैं वैसे हमको बना के लेना है। तो चलिए इसको रखेंगे थोड़ा साइड में। मैंने इधर मिक्सर के जार लिया है, इसमें मैं डालूँगी लहसुन, और अदरक का टुकड़ा और मिर्च। मिर्ची बहुत तीखी है, इसलिए मैंने आधी ही लिए इधर। आप चाहिए तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें हम डालेंगे धनिया पत्ता और इसको मिक्सर में पीस लेंगे। तो मैंने इसको ऐसे मिक्सर में पीस के लिया है। आप खलबट्टे में भी इसको कूट के ले सकते हैं। इसी जार में मैं डालूँगी थोड़ा पानी और इस तरह से सभी जो है मसाला हमने तैयार किया था, इसमें भी पानी डाल के इसको हम इस छाछ में डाल के लेंगे। तो ये देखिए हमारा झटपट बनने वाला मसाला छाछ तैयार है। तो अब हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। इसको एक बार हम ऐसे हिला के लेंगे और इसमें डालेंगे नमक। तो चलिए मैंने इसमें नमक भी डाल के लिया है। इसको अच्छी तरह से मिक्स करके लेंगे तो छाछ भी रेडी हो चुकी है। तो ये भी रेडी हो चुकी है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और तो चलिए जाएँगे नेक्स्ट प्रोसेस को, हम शीरा बनाएँगे।
शीरा भी हम बहुत ही झटपट बनाने वाले हैं। सूजी को मैंने पहले ही रोस्ट करके रखा था। मैंने इधर एक बर्तन रखा है। बर्तन में हम डालेंगे पानी। तो मैंने पानी को डाल के लिया है। पानी को थोड़ा उबालने देंगे। तो चलिए पानी भी उबलने लगा है। अब इसमें डालेंगे हम शक्कर। तो इसी कटोरे से मैंने एक कटोरा शक्कर डाल के लिया है। तो ये भी अच्छी तरह उबल चुका है। इसमें हम डालेंगे काजू और बादाम के टुकड़े और किशमिश। तो मैंने तीनों को इस तरह से डाल के लिया है। तो ये भी अच्छी तरह उबल चुके हैं। अब इसमें डालेंगे हम येलो केसर फुल फ़ूड कलर। इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह ऐसे मिक्स करके लेंगे। तो चलिए अच्छी तरह मिक्स भी हो चुका है, उबाल भी आ चुका है। अब इसमें डालेंगे हम सूजी। जिस कटोरे से मैंने शक्कर डाला था उसी कटोरे से मैं इसमें सूजी डाल के ले रही हूँ। इसको ऐसे अच्छी तरह उबालने देना है हमको और ऐसे मिक्स करते रहना है। तो इस तरह से उबाल आ चुका है इसमें एक। तो अभी इस स्टेप पे इसको हम ढक कर के रखेंगे। तो चलिए एक मिनट बाद इसको निकालेंगे। तो देखिए हमारा शीरा बहुत ही अच्छी तरह परफेक्ट बन चुका है। तो कितना मस्त दिख रहा है ना। तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। तो शीरा तैयार हो चुका है, इसको ढक कर रखेंगे और जाएँगे अगली प्रोसेस में। तो चलिए अगली प्रोसेस में हम बना रहे हैं चपाती। आप इधर पूरी भी बना के ले सकते हैं, लेकिन कम तेल में मैंने दिखाया है और पूरी बनाने से चपाती अच्छा ही है, इसलिए मैंने इधर चपाती ही दिखाया है। अगर आपको पूरी की रेसिपी चाहिए तो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। तो इसी तरह से देखिए चपाती का आटा हम नॉर्मल लगाते हैं, वैसे ही लगा के लेना है और इस तरह से चपाती बना के लेनी है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने चपाती बना के लिए, मैं इधर दो चपाती बना के ले रही हूँ। तो मैं thali में पहले दो चपाती सर्व कर रही हूँ, इसलिए मैंने इधर चपाती बना के लिए। तो इस तरह से हमको पहले चपाती बना के लेनी है। और इसे इधर मैंने तवा भी गर्म करने के लिए रखा था। तो ये देखिए इसके ऊपर मैंने तेल लगा के छोटा गोला डाल के लिया है। चपाती के ऊपर भी हमको ऐसे तेल लगा के लेना है। तो इस तरह से
इसको भी अच्छी तरह ग्रीसिंग करके लेना है तो हमारी चपाती जो है बहुत ही अच्छी बनेगी। तो चलिए इसको भी मैंने इस तरह से ग्रीसिंग करके लिया है। तो जो चपाती है हम इसको डालेंगे। तवा भी अच्छी तरह गर्म हो चुका है। चपाती की जो ऊपर वाली साइड है हमको इसको उल्टा करके इसे डाल के लेना है। तो इस तरह से हम चपाती को सेक के लेंगे। तो इस तरह से हमको चपाती को अच्छी तरह सेक के लेना है। तो ये देखिए अच्छी तरह बन चुका है। इसको तेल लगाएँगे और पलट के लेंगे। तो इस तरह से हमको दोनों साइड को ऐसे इसको अच्छी तरह से पका के लेना है। तो ये देखिए एक चपाती पक चुकी है। तो चलिए अभी दूसरी डालेंगे हम। तो दूसरी भी अच्छी तरह पक चुकी है। तो चलिए हमारी चपाती भी रेडी हो चुकी है। हम जो पापड़ है उसको रोस्ट करेंगे। तो पापड़ रोस्ट करने के लिए मैंने इधर कढ़ाई पे एक चम्मच तेल डाला है। पापड़ को हम इसको ऐसे अंदर रखेंगे और इसको एक कपड़े की सहायता से इसे दबा के रोस्ट करके लेंगे। या तल के लेंगे भी बोल सकते हैं, क्योंकि जब हम तल के लेते हैं ना उसका ही टेस्ट इसको आ सक आता है। तो ऐसे ही हमको रोस्ट करके लेना है तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप ये ज़रूर कीजिए। और हाँ, आप मेरी वीडियो देखते ज़रूर है लेकिन लाइक नहीं करते, सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो ज़रूर कीजिए। तो चलिए इसी तरह से मैंने पापड़ को भी रोस्ट करके लिया है। तो इसी तरीके से मैंने दो पापड़ को ऐसे रोस्ट करके लिया है। तो पहला हो चुका है, दूसरे को भी मैं इसमें डालूँगी। तो इस तरह से हमको तेल डालना है और इसको करके लेना है। कम तेल में बहुत ही अच्छा रोस्ट होता है, या आप बोल सकते हैं तल के तले जैसे ही होता है। तो चलिए निकालें। अब हम thali सर्व करेंगे। इसमें मैंने इसे शीरा डाल के लिया है। अब हम इधर रखेंगे कोशंबरी, कोथिम्बीर। अब इधर डालेंगे हम छाछ। अब हम डालेंगे कटोरे में कुरमा। jeera rice मैंने इधर रख के दिया है। आप चाहे तो इसको भी ऐसे शीरा जैसे उल्टा रख सकते हैं। मैंने इधर दो चपाती भी डाल के लिए, जो पापड़ भी जो मैंने रोस्ट करा था वो भी मैंने दो पापड़ रखे हैं। और हाँ, नींबू तो बनता ही है और thali के साथ अचार तो ज़रूर बनता है। तो इधर मैंने आम का अचार भी रखा है। तो इस तरह से हमारी thali रेडी हो चुकी है। तो प्लीज़ आप ये thali ज़रूर बनाइए और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और हाँ, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन दबाना ना भूलिए ताकि मेरी ऐसी ऐसी नई रेसिपी और नोटिफिकेशन आपको ज़रूर आता रहेगा। Thanks for watching, thank you so much. तो आप सबको हैप्पी न्यू ईयर की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो इसी वर्ष में आप ये thali ज़रूर बनाइए। तो आपको मेरी ये thali की रेसिपी कैसी लगी मुझको ज़रूर बताइए। Thanks for watching, thank you so much, please subscribe.